आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें एक sonometer वायर दिया गया है, जिसका लेंथ ऐसे फिक्स है कि जो फ्रीक्वेंसी के साथ उसे ट्यून किया गया वो 250 हर्ट्ज है और इसका लेंथ हमारा 0.6 metre है उस समय जब ये 250 हर्ट्ज के साथ रेजोनेंस में। अब tuning fork की फ्रीक्वेंसी हमें बतानी है, जिसके लिए रेजोनेंस में तब होगा जब इसकी लेंथ 0.40 metre हो जाएगी। तो यहाँ पे देखो sonometer में क्या होता है, आप यहाँ पे उसके किसी लेंथ पे फिक्स करके क्लैंप करते हो, एक क्लैंप फिक्स रहता है और एक क्लैंप हमारा मूवेबल रहता है। तो इस पॉइंट पे sonometer हमारा और एक्सटेंड करता है। तो इन इन पॉइंट्स के बीच में हम एनालाइज करते हैं कि रेजोनेंस हो रहा है कि नहीं। यहाँ पे अब देखो ये दोनों अगर पॉइंट क्लैम्प्ड है तो इनके बीच सिर्फ नोड बन, यहाँ यहाँ पे सिर्फ नोड बन सकता है, यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट नहीं हो सकता इस स्ट्रिंग का या वायर का। तो जो हमारे पास पॉसिबल शेप्स हैं वो ऐसे हो सकते हैं, हमेशा नोड हमारा बनेगा इन दो पॉइंट्स पे। अब अगर आप देखो तो क्योंकि मटेरियल हमारा सेम है, स्पीड हमारा कांस्टेंट रहेगा वेव का, और फ्रीक्वेंसी इंटू लैम्डा फिर हमारा बोलोगे कांस्टेंट है क्योंकि फ्रीक्वेंसी इंटू लैम्डा हमारा स्पीड के इक्वल होता है। तो पहले केस में एफ वन लैम्डा वन अगर हम कॉरेस्पॉन्डिंग क्वांटिटीज़ लें और दूसरे केस में एफ टू लैम्डा टू, तो ये दोनों आप देख सकते हो इक्वल होने चाहिए। एफ वन हमें पता है 250 है, लैम्डा वन क्या होगा, तो सपोज हमारे पास ये वाला केस है, तो इस केस में आप देखोगे लैम्डा हमारा क्या है, तो दो एडजेसेंट नोड के बीच में जो डिस्टेंस होता है वो लैम्डा बाई टू के इक्वल होता है, और यहाँ पे 0.6 metre है फर्स्ट केस में, तो लैम्डा हमारा क्या आ जाएगा 1.2 मीटर्स, तो ये हमारा 1.2 हो गया is equal to F two into lambda two. यहाँ पे भी लैम्डा बाई टू हमारा 0.40 है। यहाँ पे हमने क्लैम्प को सेकंड केस में इधर ले आए लेफ्ट डायरेक्शन में, तो ये जो लेंथ है वो कम हो गई 0.4, और अभी भी ये दोनों पॉइंट्स जो है फिर नोड्स बनेंगे, तो लैम्डा बाई टू जो है हमारा वो 0.4 के इक्वल होगा। तो लैम्डा आप देख सकते हो हमारा क्या आएगा 0.8। तो यहाँ से आप देख सकते हो अगर आप एफ टू लिखोगे तो वो हमारा क्या आएगा 250 fifty into three by two hertz, और इसकी वैल्यू है हमारे पास 375 हर्ट्स। तो अगर आप ऑप्शंस देखो तो सेकेंड ऑप्शन हमारा करेक्ट है।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।